ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ।
भाई यहाँ पे क्या हो रहा है?
हाँ तो भाई कैसे हो सारे, बढ़िया। तो बातचीत करते हैं Classy Munda और love dose to के बारे में। काफ़ी कन्फ्यूजन है ना आप सबके दिमाग में, क्योंकि मुझे डीएम्स आ रहे हैं, काफ़ी क्वेश्चंस है आप सबके दिमाग में, जैसे कि Classy Munda ही लव डोज टू है या फिर लव डोज ही Classy Munda है।
लगता है।
Classy Munda कैंसिल हो चुका है, अब कभी देखने को नहीं मिलेगा। और क्या लव डोज जो सेकंड पार्ट है वो honey three point O album का लास्ट ट्रैक है? उर्वशी के अलावा और भी मॉडल होंगी क्या? तो सारे के सारे जो क्वेश्चंस है उनके आंसर मैं देता हूँ।
अच्छा।
तो राजपाजी जो हनी पाजी के डिजिटल मैनेजर हैं, उन्होंने कंफर्म कर दिया Classy Munda कैंसिल नहीं हुआ है, ये ट्रैक अपन को देखने को मिलेगा, डेफिनेटली आएगा इन फ्यूचर। अब तुम्हारे भाई ने ना कई महीनों पहले ही ये प्रेडिक्शन कर ली थी और वीडियो बना के डाल दी थी कि भाई Classy Munda ना बहुत तगड़ा ट्रैक होने वाला है, हनी पाजी बहुत हार्डवर्क करने वाले उस ट्रैक के लिए। वो अपने जो बेयर बॉडी वाला शॉट है ना उसे म्यूजिक वीडियो में दिखाएंगे, अपने सिक्स पैक एब्स दिखाएंगे, तो उसके लिए हनी पाजी प्रिपेयर्ड नहीं है, तो इस ट्रैक को भूल जाओ। तो वो बात एकदम सही निकली, हनी पाजी अभी सच में प्रिपेयर्ड नहीं है, वो लीन हो चुके हैं, बट उनके अभी एब्स नहीं निकले हैं। भाई हंसी खेल नहीं है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क उनको करना पड़ेगा, जिम जम के करनी पड़ेगी, तब जाके जो है भाई उनके सिक्स पैक एब्स वगैरह अपन को देखेंगे। तो मैंने कहा था ये जो Classy Munda ट्रैक है एल्बम से हट के हनी पाजी सोलो ड्रॉप कर सकते हैं, तो हाँ भाई ये ट्रैक एज अ सोलो ही देखने को मिलेगा अब। दूसरा सवाल, लव डोज जो सेकंड पार्ट है वो हनी थ्री पॉइंट ओ का लास्ट ट्रैक होने वाला है टेंथ नंबर का, और ये मार्च में मिड तक देखने को मिल सकता है। मे बी हनी पाजी अपने बर्थडे पे सरप्राइज दे दें। तो जॉनर वही होगा, लव एंड डांस। और भाई एक बात और, इसमें जो मॉडल होगी वो उर्वशी रौतेला तो होंगी ही होंगी, क्योंकि भाई वो फर्स्ट ट्रैक की भी पार्ट थी, लेकिन सेकंड पार्ट में ना उनके अलावा एक और मॉडल उनको देखने को मिल सकती है। हनी पाजी बहुत तगड़ी स्टोरी लेके आ सकते हैं, क्योंकि स्टोरी एंड कॉन्सेप्ट उन्हीं का होता है। महविश हयात जो कि एक पाकिस्तानी मॉडल है और वो हनी पाजी से कुछ महीनों पहले मिली थी दुबई में, तो उन्होंने कमेंट करा था this is gonna be really good, can't wait, मतलब कि उन्होंने ये ट्रैक सुना है, हो सकता है वो इस ट्रैक की पार्ट हो एज अ मॉडल इस म्यूजिक वीडियो में देखने को मिल जाए। तीसरी जो बात आती है भाई लिरिक्स किसके होंगे, गिल रोनी या हनी पाजी के? अब देखो भाई जो फर्स्ट पार्ट था ना लव डोज का, वो एक हिंदी ट्रैक था, उसमें हनी पाजी के लिरिक्स थे और लिल गोलू के, दोनों ने मिलके कलेक्टिवली लिखे थे। तो ये ट्रैक भी भाई हिंदी ट्रैक हो सकता है, निन्यानवे परसेंट भाई चांसेस हैं। गिल रोनी लिखेंगे तो पंजाबी में होगा, तो मुझे लग नहीं रहा है ये गिल रोनी ने लिखा है, हनी पाजी ने ही लिखा होगा और लियो ग्रेवाल भी लिख सकते हैं, दोनों मिलके। कुछ हो ना हो बस दो चीज़ें देखने को मिल जाए, वो है हनी पाजी का रैप जो कि हिंदी में हो और वो खुद लिखें, क्योंकि हिंदी में बहुत तगड़ा लिखते हैं। और दूसरा भाई म्यूज़िक प्रोड्यूस हनी पाजी खुद ही करें, भाई मज़ा ही आ जाएगा, सीन ही पलट हो जाएगा। बाकी ट्रैक का जो शूट वगैरह है मुझे लग रहा है स्टार्ट हो चुका है। हनी पाजी दुबई में है भाई काफ़ी दिनों से और उनकी पूरी की पूरी टीम वहां पहुंच चुकी है, जैसे कि मिहिर गुलाटी भी पहुंच चुके हैं जो कि इस म्यूजिक वीडियो को शूट करने वाले हैं। बाकी एक्साइटमेंट लेवल बता दो यार कितना है और फैला दो ना इस न्यूज़ को, क्योंकि अभी हनी पाजी ने सीन पलट करा था ना दो हज़ार तेईस के लास्ट में, अब एक बार फिर होगा और असली सीन पलट तो दो हज़ार चौबीस में ही हनी पाजी करने वाले हैं, क्योंकि आई बी टू भी आने वाली है ना। बाकी सब्सक्राइब कर लो, यहाँ तक आ गए हो, हनी पाजी के फैन हो। बाय।
साया जब से मिला तेरा साया।